Hello and welcome to nine D production films and music. I am Dikshant and this is inside a movie. अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलना। इस वीडियो में हम बात करेंगे दो हज़ार उन्नीस की Turkish film the miracles of love के बारे में, जो दो हज़ार पंद्रह की फिल्म the miracle का सीक्वल है। अगर आपने the miracle पर बनाया हमारा वीडियो अब तक नहीं देखा है तो इस वीडियो को देखने से पहले डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर आप the miracle देख सकते हैं। ये कहानी उस वक्त की है जब माहिर ने मिसगिन और अजीज को गांव से निकालकर शहर भेजा था और इस फिल्म में बताया गया है कि सात सालों में अजीज बिल्कुल ठीक होकर वापस कैसे आया। मिसगिन ने एक अच्छी शादीशुदा जिंदगी के सपने देखे थे, पर जैसा उसने सोचा था वैसा कुछ नहीं हुआ और सब कुछ छोड़कर उसे अजीज के साथ एक अनजान जगह आना पड़ा, जहां माहिर की पत्नी उनका इंतजार कर रही थी। मगर वो और उसके परिवार के लोग अजीज की बीमारी से अनजान थे। जिंदगी में पहली बार पहाड़ों से दूर आकर एक नई दुनिया में कदम रखना अजीज को खुशी दे रहा था और पहली बार उसने समंदर भी देखा। जिस शहर में वो लोग रहने वाले थे वहां के मोहल्ले के लोगों के लिए अजीज की मौजूदगी अजीब थी, पर अजीज को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। वो बस अपनी पत्नी के साथ इस नई दुनिया के मजे ले रहा था, चाहे उस जगह के लोगों में घुलना मिलना कितना ही मुश्किल क्यों ना हो। अजीज बिना कुछ किए घंटों तक सिर्फ समंदर के पास खड़ा रहता था और उसके साथ रह रहे लोगों को डर था कि वो ना तो कोई काम कर पाएगा और ना ही अपनी शादी बचा पाएगा। मिसगिन को भी यही डर सता रहा था, क्योंकि वो लोग ज्यादा दिनों तक दूसरों की कमाई पर जी नहीं सकते। कुछ दिनों बाद वहां माहिर आया और उसे देखकर हर कोई खुश हुआ। माहिर ने सबको बताया कि अजीज बचपन में बीमार हो गया था और गरीबी के कारण उसका इलाज नहीं हो पाया। डॉक्टर्स ने कहा कि वो कभी ठीक नहीं हो सकता, पर किसी miracle की तरह उसने पढ़ना, लिखना और बोलना सीख लिया। अजीज को पहली बार फिल्मों के बारे में भी सीखने मिल रहा था, क्योंकि बहत्तिन नाम का माहिर का दोस्त राज कपूर की फिल्मों का फैन है।
राज कपूर।
माहिर ने ठान लिया था कि जिस तरह गांव में अजीज ने मेहनत की थी, उसी तरह वो यहाँ भी उससे मेहनत करवाएगा और पूरी तरह उसे ठीक करेगा। उसने अजीज को ये भी समझाया कि औरतों का काम करना और घर चलाना गलत नहीं होता, इसलिए उसे मिसगिन को काम करने देना चाहिए। माहिर ने अजीज के साथ साथ अपनी पत्नी की भी सोच को बदल दिया, जिसका ये मानना था कि मिसगिन के साथ गलत हुआ है और वो अपनी बेटी को अजीज जैसे बीमार आदमी से कभी शादी नहीं करने देगी। मिसगिन से बात करते हुए कुछ औरतों ने ये कह दिया कि अजीज उसके लायक नहीं और क्योंकि उसकी और अजीज की शादी अब तक ऑफिशियल नहीं है तो वो उसे किसी पागल खाने में छोड़कर किसी और से शादी कर ले। इस बात पर मिसगिन ने कह दिया कि वो हमेशा अपने पति के साथ रहेगी, चाहे वो कैसा भी हो।
और तब अजीज को मिसगिन के लिए एक तोहफा लाते देख माहिर की पत्नी को समझ आया कि वो दिल का कितना अच्छा है। अपने गांव से दूर आने पर भी अजीज और मिसगिन की तकलीफों का अंत नहीं हुआ, पर वो दोनों एक दूसरे को हिम्मत देते रहे। बहत्तीन सालों से अपने प्यार का इंतजार कर रहा था और उसका मानना था कि सच्चा प्यार वही होता है जिसके लिए लड़ा जाए, इसीलिए उसे मिसगिन पर गर्व था। कुछ वक्त बाद माहिर और बहत्तिन ने अजीज को थिएटर में जाते हुए देखा। अजीज पहली बार एक थिएटर और एक फिल्म देख रहा था और उसका पहला एक्सपीरियंस काफी डरावना साबित हुआ। पर जल्द ही सिनेमा की दुनिया के बारे में बहत्तिन ने उसे सिखा दिया। अजीज को समझ आ गया था कि उसे खुद ही कुछ करना होगा जिससे वहां के बच्चे उससे घुल मिल पाए, पर उसके लिए ये करना उतना आसान नहीं था और हर रोज अपना मजाक बनते देख अब उसे अपने आप से नफरत होने लगी थी। इसलिए वो जी जान लगाकर अपने आप को ठीक करने की कोशिश करने लगा। माहिर और अली उसके शरीर को ठीक करने के लिए वो सब कुछ करते रहे जो वो कर सकते हैं, और साथ ही बहत्तिन उसे मिसगिन को खुश करने के तरीके सिखाता रहा। बच्चों के अलावा कुछ ऐसे लोग भी थे जो अजीज की बीमारी के लिए उसे बुरा भला कहते थे, पर मिसगिन इस बात से खुश थी कि अजीज उसके लिए ठीक होने की पूरी कोशिश कर रहा है। वो अब पहले से ज्यादा कोशिशें कर रहा था और ये बात सबको अच्छी लग रही थी और माहिर को यकीन था कि वो जल्द ही ठीक हो जाएगा। बहत्तिन ने अजीज को अपने थिएटर में नौकरी दे दी, पर वहां भी उसके साथ बुरा बर्ताव होने लगा। इस बार जब मिसगिन पहली बार एक फिल्म देखने आई तो अजीज ने उसे उसी तरह संभाला जिस तरह बहत्तिन ने उसे संभाला था। दिन पे दिन अजीज और मिसगिन की मुश्किलें बढ़ती जा रही थी और अजीज ये सब कुछ सह नहीं पा रहा था। दुनिया के ताने सुनकर वो भी ये समझने लगा था कि उसमें कोई खोट है, पर माहिर ने उसे समझाया कि कमी उसमें नहीं दुनिया में है और दुनिया क्या सोचती है उससे उसे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। फर्क सिर्फ मिसगिन की सोच से और उसकी खुशी से पड़ना चाहिए। अपने दर्द को अजीज अपने दिल में छिपा कर रखने लगा और फिर एक दिन माहिर ने कुछ ऐसा किया जिससे उसकी खुशी वापस लौट आई। उसने अजीज और मिसगिन की शादी करवा दी, जिससे अब दुनिया की नजरों में भी वो दोनों ऑफिशियली शादीशुदा बन गए। कुछ दिनों बाद माहिर ने अजीज को बताया कि मिसगिन को डॉक्टर के पास ले जाना पड़ा था और उसे एक बीमारी है। अजीज ये बात सुनकर डर गया, पर फिर उसे बताया गया कि मिसगिन प्रेग्नेंट है और अपनी खुशी जाहिर करने के लिए अजीज समंदर किनारे चिल्लाने लगा। इस खुशखबरी को सेलिब्रेट करने माहिर और उसके साथी अजीज को लेकर छुट्टियां मनाने गए।
जिसके बाद वापस आकर अजीज ने पहले से दुगनी मेहनत करना शुरू कर दिया। अजीज को उस औरत अदारा के बारे में बताया गया जिससे बहत्तीन चालीस सालों से प्यार करता है और इसीलिए उसने कभी शादी भी नहीं की। एक दिन कुछ बच्चे पानी में गिर गए और उन्हें बचाने के लिए अजीज पानी में कूद गया, पर अजीज खुद भी तैर नहीं सकता था क्योंकि उसका एक हाथ काम नहीं करता, इसीलिए अली को उसे बचाकर बाहर निकालना पड़ा। और अगले दिन बच्चों को बचाने के लिए अजीज की बहादुरी के बारे में पेपर में लिखा गया। इतना ही नहीं, उन बच्चों के माता पिता जो अजीज को बुरा भला कहते थे, उन्होंने भी अजीज का शुक्रिया अदा किया और उससे माफी भी मांगी। बहत्तिन ने एक दिन अजीज को प्रोजेक्टर चलाना सिखाया और उसी दिन अजीज को खबर मिली कि मिसगिन जल्द ही उनके बच्चे को जन्म देने वाली है। और कुछ वक्त बाद अजीज को बताया गया कि उसे एक बेटा हुआ है और अपने बेटे को हाथ में लेते ही अजीज के साथ एक और miracle हुआ और अचानक वो ठीक होने लगा और ऐसा होने पर उसे और मेहनत करने की हिम्मत मिली। जल्द ही वो तैरने में कामयाब हो गया, पर सिर्फ माहिर और उसके दोस्त ही नहीं, अजीज भी उन लोगों की मदद कर रहा था और उन्हें वो खुशी दे रहा था जिसकी कमी थी। एक दिन बच्चों के साथ खेलकर जब वो घर लौट रहा था तो उसे शहर के एक घर में अपने जैसा बच्चा दिखा जिसे बांध कर रखा गया था और तब उसने बच्चों के जरिए पूरे शहर के लोगों तक ये बात पहुंचा दी कि वो उन सारे लोगों को फिल्म दिखाना चाहता है जो मेंटली या फिजिकली कमजोर है, और जो खुशी अजीज को मिली है उसने वो खुशी उन सब लोगों को दी। उस दिन अचानक थिएटर के बाहर अदारा आई जिससे बहत्तीन चालीस सालों तक अलग रहा और उन दोनों का अधूरा प्यार आखिरकार पूरा हो गया। उस वक्त बहत्तीन को अपने प्यार के पास छोड़कर अजीज ने खुद प्रोजेक्टर चलाया और ये देखकर बहत्तीन और माहिर को उस पर बहुत गर्व हुआ। कुछ महीनों बाद बहत्तीन ने बताया कि वो अब अपनी जिंदगी अदारा के साथ बिताना चाहता है, इसीलिए वो उसके साथ ट्रैवल करेगा और अपना थिएटर वो अजीज और अली के हाथों सौंप कर उस शहर से दूर जाने वाला है। वो चाहता था कि उसके जाने का गम नहीं, इस बात की खुशी मनाई जाए कि उसका अधूरा प्यार पूरा हो गया। और एक आखिरी बार अपने थिएटर में चार्ली चैपलिन की फिल्म देखकर अगली सुबह वो अदारा के साथ उस शहर से बाहर चला गया और अपने पीछे सालों से उसके साथ रह रहे अपने परिवार को छोड़ गया। अगले साल अजीज और अली ने उस थिएटर को एक नया रूप दिया और कुछ सालों बाद मिसगिन ने एक और बच्चे को जन्म दिया और अपने सात सालों के प्यार और मेहनत की वजह से आज अजीज पूरी तरह ठीक होकर अपने घर वापस आ पाया। अजीज और माहिर चाहते थे कि गांव के लोग उनके साथ शहर चले, क्योंकि ना तो दुनिया उस गांव के बारे में कुछ जानती है और ना ही उन गांव के लोगों ने असली दुनिया देखी है।
अजीज के माता पिता अपनी बची कुची जिंदगी उसी जगह बिताना चाहते थे, पर उन्होंने दूसरों को अजीज के साथ जाने की इजाजत दे दी। अपने शहर लाकर अजीज ने अपने परिवार को भी एक नई दुनिया से मिलवाया और उन्हें खुश देखकर उसे और ज्यादा खुशी मिली और फिर परिवार के हर एक इंसान को नौकरी दे दी गई। अजीज का भतीजा मुस्तफा और माहिर की बेटी एक दूसरे को पसंद करने लगे थे, पर इस बात से हर कोई अनजान था। साथ ही दिन पे दिन अजीज और मिजगिन का प्यार बढ़ता जा रहा था और अजीज खुश था क्योंकि मिजगिन के पास वजह होने के बावजूद वो उसे छोड़कर कभी नहीं गई। मिजगिन को समझ आ गया था कि मुस्तफा और माहिर की बेटी बेरन एक दूसरे से प्यार करते हैं और उसने बताया कि मुस्तफा कभी उससे बात करने की हिम्मत नहीं जुटा पाएगा, इसलिए उसे खुद मुस्तफा से बात करनी होगी और बेरन ने वही किया। पर जब ये बात मुस्तफा के पिता को पता चली तो वो उससे नाराज हो गए क्योंकि अपने बॉस की बेटी से प्यार करना सही नहीं है। और उसे मुस्तफा को पीटते देख उसे बचाने माहिर आया, जिसने मुस्तफा के पिता को समझाया कि उन दोनों का प्यार करना गलत बात नहीं। माहिर ने सोच लिया था कि वो मुस्तफा और अपनी बेटी का रिश्ता तय करवाएगा, पर यही बातें करते हुए अचानक उसका एक्सीडेंट हुआ और उसे और उसकी पत्नी को गहरी चोट लगी। माहिर की पत्नी तो ठीक हो गई, पर अजीज और अली ने बताया कि एक्सीडेंट की वजह से माहिर की गर्दन पर चोट लगी और उसे परमानेंट पैरालिसिस हो गया। माहिर से मिलने अजीज के माता पिता आए, जो चाहते थे कि माहिर उनके साथ उनके गांव चले। अजीज अपने टीचर को इस तरह देख नहीं पा रहा था और अब वो माहिर को संभालने लगा था और उसे ठीक करने की पूरी कोशिश करने लगा। माहिर नहीं चाहता था कि अजीज उसके लिए कुछ करे, पर अजीज का कहना था कि इतने सालों तक जिस तरह माहिर ने उसे संभाला है, उसके आगे अजीज की कोई भी मेहनत बड़ी नहीं है। अंदर ही अंदर माहिर को ये बात खाए जा रही थी कि अब उसकी पत्नी और बच्चों का क्या होगा, पर कई सालों तक अजीज उसका ख्याल रखता रहा और साथ ही उसके परिवार को भी संभालता रहा। अजीज माहिर की इतनी इज्जत करता था कि उसने अपने बेटे को माहिर का ही नाम दिया। उस दिन माहिर को समझ आया कि अजीज जब समंदर की तरफ देखकर चिल्लाता था तो उसके दिल में क्या होता था, और अजीज ने उसे वो गाना सुनाया जो वो खुद तब सुनना चाहता था जब उसे कोई बात परेशान करती थी। कुछ सालों बाद डॉक्टर्स ने कहा कि माहिर की किसी भी वक्त मौत हो सकती है और सबको उसकी मौत के लिए तैयार रहना होगा। और तब हर किसी ने मिलकर माहिर को बताया कि उसने जिंदगी में कितने लोगों की मदद की है और कितना प्यार कमाया है। उस दिन बहत्तिन और अदारा लौट कर आए जब उन्हें माहिर के हालात के बारे में पता चला। अजीज को बिल्कुल ठीक देखकर बहत्तिन खुश था, पर अपने सबसे अच्छे दोस्त की तकलीफ उससे देखी नहीं गई। माहिर ने अजीज से कहा कि मरने से पहले वो अपनी बेटी की शादी होते देखना चाहता है और तब उसकी ख्वाहिश पूरी करते हुए उसने बेरेन और मुस्तफा की शादी की तैयारी की। उस वक्त अजीज ने कहा कि उसे आज भी वो दिन याद है जब उसने पहली बार माहिर को देखा था और उस दिन के बाद उसने जो कुछ अजीज और उसके परिवार के लिए किया वो सिर्फ एक फरिश्ता कर सकता है। पर अजीज खुश नहीं है क्योंकि आज वो खुद अपने टीचर के लिए कुछ नहीं कर पा रहा।
अंत में माहिर की मौजूदगी में बेरन और मुस्तफ़ा की शादी हुई, पर इसी बीच माहिर ने अजीज से कहा कि वो समंदर देखना चाहता है और बारिश में भीगना चाहता है। और तब अजीज उसे लेकर बाहर आया और उसे समंदर के पास ले गया। और अंत में अपने सबसे करीबी दोस्त अजीज के पास बैठे हुए ही माहिर ने अपनी जिंदगी की आखिरी सांसें खुशी खुशी ली। Thank you for watching the video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।